इंस्टाग्राम के अंदर अगर आपको branded content जो है status ineligible बताता है तो इसको आप ठीक के से करोगे वीडियो को पूर आएंट तक देखे वीडियो अच्छे लगी तो like ओर चैनल को भी subscribe जरूर कीज़ेगा तो यहाँ पे branded content जो है status अभी ineligible आ रहा है यानि कि हमारा जो status है वो ineligible है हम branded content यहाँ से create नहीं कर सकते तो अब किस तरीके से आप इसको हटाओगे और यहाँ से eligible किस तरीके से होना है वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा वीडियो को बस फूरा एंट तक जरूर द जाएगा तो आपको इसके लिए क्या करना है यहाँ पर देखे आपने partner monetization policy की violation अगर की है तो इस तरीके से आपको लिखाएगा इसके उपर हम क्लिक करेंगे इसके उपर हम जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर current policy violation दो है यहाँ पर established presence और दो नहीं established presence है यानि कि आपने जो Instagram के अंदर कुछ भी मतलब शो कुछ भी चीज़े की नहीं है जैसे आप Instagram का यूज बहुत कम करते हैं आपके पास followers नहीं है या फिर आप जो है अपने account में कोई भी photos, videos, post नहीं कर रहे है किसी को आप मतलब Instagram का आप normally use बहुत कम या फिर नहीं कर रहे है तो इस case में यहाँ पर इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा या फिर आपका account जो है काफी कम followers वाला है इस वज़े से यहाँ पर आपको इस तरीके से देखने को मिलता है तो अगर आप minimum rear use करते हैं जैसे 1000 followers अगिर आपके हो जाते है पास उसे 1000 तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपका जो य यहाँ से हट जाएगा अगर आपको यहाँ पर वीडियो समझ मैंती तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजेगा